Hello friends, most welcome. आज आप मेरे साथ डिज़ाइनर ब्लाउज़ की कटिंग और स्टिचिंग देखने वाले हैं। वीडियो पसंद आए तो ज़रूर लाइक और शेयर कर दें। तो इसकी लंबाई हमें जो बनानी है वो है तेरह इंच, यानी कि एक इंच हम एक्स्ट्रा लेंगे, चौदह इंच। चेस्ट है हमारा थर्टी सिक्स, उसका फोर्थ हिस्सा लेंगे तो ये हो जाएगा हमारे पास नौ इंच और डेढ़ इंच हमारा मार्जिन, तो ये टोटल हो जाएगा साढ़े दस इंच। कमर है हमारी थर्टी, उसका भी चौथा हिस्सा हम कर लेंगे तो ये हो जाएगा साढ़े सात इंच। और सवा इंच की डाट, क्योंकि जब चेस्ट और कमर में छः इंच तक का फ़र्क आता है तो सवा इंच की डाट हो जाती है और फिर डेढ़ इंच मार्जिन, तो इन सब का टोटल हो जाएगा सवा दस इंच। कमर और चेस्ट लगभग थोड़ा सा ही फासला है। शोल्डर है हमारे साढ़े चौदह इंच, यानी इसको डबल फोल्ड जब हम करते हैं तो वो है सवा सात इंच। पीछे डीप नेक है प्लस डोरी भी है, तो उस हिसाब से हमें शोल्डर को कम करना है। तो पीछे अगर दस तक का होता है डीप नेक तो हम दो इंच इसमें से लेस करते हैं, लेकिन अब देखिए ये हो जाएगा हमारा सवा पाँच इंच। लेकिन अगर आप इसमें डोरी लगाते हैं तो आपको इतना कम करने की ज़रूरत नहीं है, आप उसमें से थोड़ा सा बढ़ा सकते हैं, सिर्फ डेढ़ इंच कम कर सकते हैं। आस्तीन की लंबाई दस इंच है और उसकी जो गोलाई है वो है दस इंच। और इसमें हम फ्रिल भी लगाने वाले हैं, तो एक इंच की हमारी इसमें फ्रिल भी आएगी, तो उसी के साथ दस इंच हमें टोटल बनानी है। यह इस तरह है ब्लाउज पीस है। तो सबसे पहले हम पीछे पार्ट के लिए फर्मा कटिंग कर लेते हैं ताकि हमारा कपड़ा कम से कम वेस्ट हो। तो ये चौदह इंच, यहाँ से शोल्डर सवा पाँच लें अगर आप डोरी नहीं लगा रहे हैं तो। मैं पौने छः ले रही हूँ क्योंकि मैं पीछे डोरी भी लगाने वाली हूँ इसमें। और ये छः इंच हो जाएगा हमारा आर्म होल। हमारा चेस्ट है थर्टी सिक्स यानी कि नौ इंच। और ये जो पीछे बचा हुआ है ये हमारा मार्जिन डेढ़ इंच का, और ये डेढ़ इंच की हम लेंगे इसकी गोलाई <clears throat> आर्म होल के लिए। तो पीछे डोरी है उस हिसाब से मैंने थोड़ा चौड़ाई में ही रखा है इस गले को, साढ़े तीन इंच। अगर आप डोरी नहीं लगा रहे हैं तो इस चौड़ाई को कम करें। ये देखिए इस तरह का गला हमें इसमें ड्रॉ करना है। सिंपल सा है, जब आप चौक और खाना बना लें तो इस तरह से आप खींचेंगे तो आपका ब्लाउज़ का डिज़ाइन बन जाएगा गले का।
ये देखिए, ये गला हो जाएगा हमारा। अब इस गले को आपको इस तरह से कटिंग करना है। तो इसको दो पीस में डिवाइड कर लेना है। और ये जो दोनों पीस है मैं अलग कलर में करने वाली हूँ, तो आप अभी कटिंग में देख सकते हैं। ये देखिए, दो हिस्से हो जाएंगे। अब जो दूसरा हिस्सा है तो इसके साथ में जुड़ने के लिए यहाँ पर हमें एक इंच बढ़ाना होगा। तो ये ब्लाउज पीस है हमारा, और हम काट लेते हैं आगे वाला हिस्सा, क्योंकि पीछे के लिए हमने फर्मा कटिंग कर ली है, दो कलर में है तो वो बाद में काटेंगे हम। तो ये आगे के हिस्से के लिए हमारे शोल्डर पौने छः इंच, आर्म होल साढ़े छः इंच, और ये हमारा चेस्ट है नौ इंच थर्टी सिक्स, तो हम लेंगे साढ़े नौ इंच। आधा इंच में पट्टी आ जाएगी हमारी हुक पट्टी। और इसकी लेंथ हमें लेनी है सोलह इंच। अब अगर आपकी लेंथ जैसे तेरह इंच हमारा बना है तो पीछे हमने चौदह लिया तो हमें दो इंच ज़्यादा लेना होता है सोलह इंच। लेकिन अगर चेस्ट ज़्यादा है तो आप इसको साढ़े सोलह लें। ये साढ़े नौ इंच हो जाएगा। और ये जो पीछे बचा है डेढ़ इंच, ये है हमारा मार्जिन। ये एक इंच की इसको गोलाई देनी है क्योंकि आगे वाला हिस्सा है ये। ये साढ़े तेरह पर एक निशान और इसे कर लेंगे हम सीधा। यहाँ पर पौन इंच का तिकोना हिस्सा है बेल्ट का। अब क्योंकि हमने लेंथ जो है आधा इंच बढ़ाई है तो ये आधा इंच हमको इस तरह से यहाँ से निकालना है। ये हमारा गला हो जाएगा और गले की जो लेंथ थी सात इंच बनानी है तो साढ़े सात इंच। ये देखिए, इसमें मैं गोल गला नहीं बनाने वाली हूँ। ये इस तरह का गला मुझे इसमें आगे के लिए बनाना है। आप चाहे तो राउंड कर सकते हैं।
बेल्ट को आप एक इंच तक इसको कम कर लें। अब डाट के निशान हमें लगाने हैं तो चेस्ट का और मार्जिन मिलाकर ये देखिए नाप देख लें आप एक बार। मेरे हर वीडियो में ये डाट के निशान मैंने बताए हैं आपको, तो उसी अकॉर्डिंग हमें ये सारी डाट लगा लेनी है। तो पीछे पार्ट के लिए हमने जो फर्मा कटिंग कर रखी है, जिसमें हमने बढ़ाया है जिस भाग को तिरछा, तो वो एज it is रखना है हमें। जो हमने काटा है फर्मा वो का वो रखना है। अस्तर है थोड़ा सा कोना कम है तो हम वहाँ पर थोड़ा सा अस्तर जो है अटैच कर लेंगे। और दूसरा जो हिस्सा है उसे हम लेंगे रेड कलर में, और जहाँ पर हमें जॉइंट करना है वहाँ पर हमें इसको एक इंच बढ़ाना है। ये देखिए इस तरह से यहाँ पर एक इंच आप बढ़ा लें। आप चाहें तो इसको एक कलर में बना सकते हैं, लेकिन जितना ग्रेस दो कलर में आएगा उतना एक कलर में नहीं आएगा, इसलिए मैं दो कलर यूज़ कर रही हूँ इसमें। तो बस एक पार्ट तो सेम ही रहेगा और एक को आपको ये जहाँ जॉइंट होना है वहाँ पर एक इंच बढ़ा लेना है। ये इस तरह से यहाँ पर जॉइंट होने वाला है। अब स्लीव लेनी है हमें, तो दस इंच बनाने के लिए मैं साढ़े नौ इंच ले रही हूँ, क्योंकि एक से डेढ़ इंच के बीच में जो हम फ्रिल लेंगे उससे ये एडजस्ट हो जाएगी। और यहाँ पर साढ़े तीन इंच स्लीव की जो गोलाई थी वो थी दस इंच, यानी कि पाँच इंच, और ये डेढ़ इंच का मार्जिन। ये जो साढ़े तीन इंच पर हमने लाइन खींची है वहाँ पर हो जाएगा सवा सात इंच या सात सवा सात के बीच में, दो इंच ज़्यादा लेना होता है। और ये दे देंगे इसकी गोलाई।
अब इन सारे पार्ट्स को ब्लाउज पीस पर रखकर कटिंग करेंगे। पीछे एक पार्ट ही ग्रीन लेना है, एक रेड है। ये बेल्ट हो जाएगा। दूसरा पार्ट जो है वो हमें रेड कलर में लेना है। तो ये इस तरह से हमारे ब्लाउज़ की आसान कटिंग हो जाएगी और इसे इसी तरह से जोड़ना भी है। तो फ्रेंड्स, वीडियो कैसा लगा, पसंद आए तो ज़रूर लाइक और शेयर कर दें। साथ ही चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.